वीडियो के जरीए मैं आपको एक गुड न्यूज देने वाला हूँ। गुड न्यूज ये है कि अब PG की सीटे MBBS की सीटों के बराबर हो जाएंगे। यानि आज की तारिक में MBBS की कुल 1,226 सीटे हैं और PG की 64,000 सीट्स हैं। किंद्रिय स्वस्ते मंतरी मंसुक मंडाविया ने कहा है कि सरकार अगले चार साल में PG की सीटों को MBBS की सीटों के बराबर करने पर काम कर रही है। इससे हर MBBS पास आउट को PG करने का मौका मिल जाएगा। ये सभी MBBS करने वाले या फिर NEET, UG वर PG की तयारी करने वाले सभी स्टूडेंट के लिए गुड नियोज है। क्योंकि पहले MBBS करने के बाद आदे स्टूडेंट ही PG के लिए सलेक्ट हो पाते थे और काफी सारे स्टूडेंट को सीड्स कम होने के कारण डिजायर ब्रांच नहीं मिल पाते थी। उनको मजबूरन अदर ब्रांच में PG करना पड़ता था मगर अभी हर एक ब्रांच में PG की सीटें इंक्रीज हो जाएंगी जिससे हर स्टूडेंट को फाइदा होगा। मैं आपको अपने फर्सनल व्यू बताऊं मैं काफी दिनों से ये सोच भी रहा था कि PG की सीट्स इंक्रीज होनी चीए ताकि हर MBBS को PG करने का मोकम मिल सके क्योंकि आजकल MBBS की वेल्यू को देखते हुए PG करना आवश्यक हो गया है। तो फाइनली ये चार साल में PG की सीट्स MBBS के इक्वल हो जाएंगी और इससे सभी स्टूडेंट को फाइदा होगा। तब तक के लिए जैहन।